गाईज वेलकम उन मिट्रा ग्रूप आफ यूट्उब चैनल्स, दोस्तो आपके अपने मिट्रा ग्रूप आफ यूट्उब चैनल्स पर आपका स्वागत है, हमारे तीन चैनल्स हैं, एडू टेख्नो मिट्रा जिस परला को छोड़ कर बाकी सर्भी क्लासी बढ़ायाती है, आज हम एडू टेक्नमित्रा पर एक बहुत ही इंट्रेस्टिंग सब्जेक्ट लेके आई हैं, यह है एक्सेंज और क्रेंशी, जब भी आपे किसी देश में बाहर जाते हैं तो आपको इस तत्री से गुजरना पड़ता है, आपने इंडियन क्रेंशी को उस देश की क्रेंशी में एक्सेंज करना पड़ता है, ताकि आप कही खाना खास के या कोई भी परचेजिंग करस के, इसलिए जो है, यह बहुत ही इंपोर्टेंट वीडियो है, और पूरी वीडियो को देखना, यह हर विक्ती को फेस करना पड़ता है, चाही कोई टूरिजिम के लिए जा रहा ह है, या फिर कोई बिजनेस के लिए जा रहा है, आज पर गलोबलाइजेशन के कारण, बहुत से लोग दूसरे कंट्रियों में जाते हैं, तो एक्सेंज और क्रेंशी क्या है, इंडियन क्रेंशी का, वर्ड क्रेंशी के भी बिन देशों के साथ कंपरिजन किया गया है, आला जाने से पहले, और जो एकोनोमी होती है किसी कंट्री ही, वो क्रेंशी से ही चलती है, तो एकोनोमी का मतलब है, for international businessmen and also for a non-resident Indian, it becomes extremely important to compare the currency rate in India with other world currencies, in the couple of months, we have seen the Indian rupee gaining and the currency value against global currencies, यानि पीछे हमारा रुपियाग थोड़ा बहुत मजबूत हुआ था, लेकिन वो मजबूती जो है न फेर कमजोर पड़ गी है, staging a recovery, the currency exchange rate in India is today factor of what happens in the interbank action rate in India, इसके उपर जो है ये depend करता है, currency exchange, और ये इसका जो न हिंदी में translation दिया हुआ है, इंदी वाले student यहां इसपे पढ़ सकते हैं, आईए हम चलते हैं next sheet, currency exchange rate, ये क्या होता है, currency exchange rate is the value of one country's currency with respect to other currency, और the rate at which one currency will be exchanged for another, यानि कितने रुपे में जो दूसरी currency ली जा सकती है, या दी जा सकती है, for example, an interbank exchange rate of dollar, जिस वक्त मने data बनाया था, शेतर रुपे था, यानि शेतर इंडियन नेशनल रुपीस, इंडियन रुपीस, चेतर देके 8 USD, United States Dollar लिया जा सकता है, यानि, United States US Dollar means that, रुपे 76 will be exchanged for each 1 dollar, और 1 USD will be exchanged for each 76 rupees, नमबर 2, important fact ये, the currency exchange rate depends on, ये currency exchange rate किस चीज़ पर depend करता है, political condition of a country, नमबर 2, economic condition, नमबर 3, inflation, public deflation, और central bank's interest rate in India, यानि, it is RBI, interest rate, यानि, RBI की जो interest rate उनुपे depend करता है, trade with other countries in that currency, जो हमारे ये जो हमने 5 important factor है, इनके उपर currency exchange rate डिपेंड करता है, पूरी वीडियो को देखना, बहुत चीज़ जानकारी है, और हर वेक्ती के लिए फाइदे बन जानकारी है, बगैर skip के देखना, ये उसका ही निवी ट्रांसलेशन दिया हुआ है, और ये चार पॉइंट हमने आपको बताई थे, ये इनके उपर निर्वर करता है currency exchange rate और अब ये net, अब पहले हम इंडियन रुपे को Asian currency के साथ exchange करेंगे, यानि जो Singapore है Singapore का एक सिंगापॉर डॉलर 56 रुपे में मिलेगा और इस तरह ये अदरवेजान जो 48 है और ये घटता हुआ फिर जोर्जिया का सड़े 23 है और ये मलेशिया 18 के आसपास है मलेशिया ये 18 के आसपास है और चाइना का जो है लगबग अप्रोक्सिमेटली 12 रु और ये लगब पांस रुपे का जो माल दीम का और चाइज से थोड़ा ज्यादा तैम मान डॉलर जो है डाई रुपे से थोड़ा ज्यादा में मिलेगा और थाईलैड का जो है 2.27 के आसपास दो सताइस दो क्वइंट तैइस रुपे में 1 डॉलर ये ताइब त तैट थाइ का ये 0.87 रुपे में एक टका मिल जाएगा बंगलादेश का और इतर गठता हो ये अफगानिस्तान 0.87 नेपलीज रुपीज और कम है अपने इंडिया से 0.62 गया सपास और ये 0.62 गया सपास ये जैपाइन का येन है इतने रुपे मिलेगा यानी आद्दे रुपे है सब्सकान रुपी हमारे इंडिया का डॉइकशान प्रहल जयादा है पाकिस्तान से ओर शरी लंका शरीلاंका में यह 25 पैसे का स्री लंका गांन मिलेगा ऑर कजाकिस्तान में 17 पैसे का इसका टैंग लिएी और अर्मेनिया 15 पैसे में हमारे को एक ए ब्ली मिल जाएगा और मैंचिए आंडिया से इछे पैसे में मिल जाएगा हमका और यह हमारा कंबोडियन रिल this मिलेगा हमारे पैसे के आस पासमें मिल जाएगा और जो लाउस के घस्जी है तो एक पैसे से भी कम में हमारे को मिल मिल जाएगा और वियत नाम का डॉंग है यह तो और ही कम है एक पैसे का भी वन थर्ड के असपास हमारे को मिल जाएगा यह थी एशियन क्रेंशी के साथ इंडियन रुपीज की पोजिशन आपने सीख लिया शीख लिया आपके साथ जाए गई है और हमारे चैनल को लाइक कर देना शेयर कर देना सब्सक्राइब कर देना अब एरोपीन प्रेंशी की क्या पोजिशन है इंडियन रुपीज ब्रिटैन जो ब्रिटैन का पॉंड है जी बीपी बोलते हैं यह एक सो दो यह लगवग एक सो दो पैंट चुएतर एक सो तीन रुपे के आसपास एक मिलेगा और यह यह उरोपीन यूनियन का है यूरो यह जो ना चुरासी रुपे के लगवग में एक यूरो मिलेगा स्विश प्रेंट का भी यह आल है यह साथ 81 रुपे के आसपास और बोस्निया एंड हर्जो गोविना कनवर्टिवल इसका जो है ना 45 रुपे के आसपास और बुल्गारिया का लेव इजीन जो है यह भी आले रुपे 90 पैसे में एक मिलेगा और पोलेंड का ओलिस जलोटी द्यलन अठार रुपे के आसपास एक मिलेगा रुमेन लेव यह 17 रुपे के आ नेम है यह 12 रुपे के आसपास में एक मिलेगा और प्रोटेरियन कुना एच्छार की प्रोशिया का यह जो है 11 रुपे के आसपास में हमारे को एक मिलेगा और इस तरह यह आप देखते जाओ यह गठता जाता है एको ट्रकी भी हमारे है ज्यादा है नो रुपे के आसपास नौर्वे भी हमारे है ज्यादा है नौ रुपे के आसपास और यह सड़े आट रुपे के आसपास स्वीडेन भी आगे है और मॉल्दीव भी जो है ना चार रुपे सत्रा पैसे और कजैक क्रोना भी CZK यह सड़े तीन रुपे के आसपास में मिलेगा यू ए एच उक्रेइन का भी हमारे पौने तीन रुपे मिलेगा और मकेड़ौनिया का जो MKD है वह भी हमारे को स्वारुपी है ज्यादा मिलेगा रस्यान रुबल हमारे रुपे से कुछ काम है एक्यानुम्य पैसे मिल जाएग सर्भीयं,91 पैसे मिलें, आइस्लेंड, आइस्लेंड वाल पैसे मै एक लियुक्ति, यानी जो सबसे वीकर प्रेंशी है , आइस्लेंड है एंडिया के रुप्य के मुकाउबले मे और सबसे स्ट्रोंगर है ŠiPhone तो यह हम Middle East क्रेंशी के साथ इंडियन क्रेंशी की पोजिशन देखेगी, यह जोना एक कंपरीजन दिखाया हुआ है और किस तरह कनवर्टीबल है क्रेंशी मिद इच अधर और हमें यह पोजिशन पता होनी चाहिए जब हम बार जाते हैं, यह कुएट का देखो, KVD, KVD हमा मारे को 250 रुपीज के आसपास, यानि तो 49.75 और इसी तरह ब्रहनी दिनार, Middle East की करेंशी बहुत ही, इंडियन रुपीज से, यह 201.24 के आसपास, और अमानी रियाल है जो है, 117 रुपे, 6 पैसे के आसपास मिलेगा, और इधर जौर्डियन दिनार है, यह भी 107 रुपे के आ आसपास मिलेगा, इस्राइली 12 ILS है, यह 72 रुपे के आसपास में एक मिलेगा, और यूनाटिड अरव अमीरात का दिरम है A.E.D., यह 20 रुपे, 8-3 के आसपास है, और 117 रियाल, SAR, यह 73 रुपे में एक मिलेगा, और कथरी रियाल, कथर का, यह भी 70 रुपे के आसपास में शीरियन पाउंड ये 15 पैसे के आसपास में एक मिल जाए यानि ये पहली जो इना विकर करेंशी आई है इनियन रुपीज की मुकाबले बाकि सब स्ट्राउंगर थी और ये लेबनान लेबनान का लबीपी लेबनीज पाउंड है ये जो इना पांस पैसे के आसपास में अमारे को एक मिल जाएगा और इरान है इरानी ये रियाल ये हमारे को वन टेंथ यानि एक पैसे का भी दसमा इसा ये तो बहुत ही विकर क्रेंशी है इंडियन रुपीज के मुकाबले ये दो तीन क्रेंशी आई है जो विकर है नहीं तो स्ट्रॉंगर हैं बाकि मिडल इस अब हम देखेंगे साउट अमेरिकन क्रेंशी को इंडिया के साथ कंप ये प्रुडेस है इनका वे बस्त्रूपे चनव पैसे में उपि स ही एन और व्मीन ब्रराजियन रियाल ये ब्राजीलीन रियल चोदर पा। पैसे में एक मिलेगा और chillian peso CLP ये 9 पैसे में एक minेगा kaamodian peso है ये 2 पैसे में एक मिलेगा और toremun Orion PYZ ये एक पैसे में एक मिलेगा और जो सबसे वेकर वेकेंसी जो currency है benais fold ayaw key ś canadaoo value नहीं है न्यु गार भान छी island श्याथ आठ नो, 10.000 बहुत ही विकर क्रेंशी है यह विनेजुला की, सबसे विकर क्रेंशी है इन दा वर्ल्ड, वागे हमने नोर्थ अमेरिकन देश की क्रेंशी के साथ कंपेर करेंगे, हमारे से जो ने जिस वक्त यह डाटा लिया था, डॉलर सड़ त्यत्र रुपे के असपास था, और किनेडाटियन डालार ये जो एज्व यत रुपे 66 पैसे के असपास था, किनेडियन डालर रुपे 55 पैसे के असपास था, और डुच विल्डर ऐ-łञजी इ celebrating comprar tax, और जेव डेपय देट्श नोर्र चाहरुनशी पैसे में येback मील रहा था, बैजन डालर BBD, यह 30.50 पैसे में एक और Mexico PESA, MXN, 3.69 पैसे में एक और यह Domenian PESA, 1.59 पैसे में और यह 8.50 में जमलाइका का JMP एक मिलेगा अब अब फ्रीकन प्रेंसी के साथ हम कंपरेजन करते हैं टुनीसिया टुनीसिया भी आगे हमस्वे, सब्हीर रुपे सेंतीस पैसे में एक मिलेगा और गहना के करेंशी है GHS, ओन भी बाराई रुपे सेंतीस पैसे में एक मिलेगी, और मोरोकन दिरम MAD ये भी सवाट रुपे के एसपास में एक मिलेगा और सचेलिये स्रुपी है ये पांस रुपे से तत्र पैसे में एक मिलेगा और जहर है साउथ अपरेकियन ड्रेंड का ये सवाट पांस रुपे के एसपास में एक मिलेगा Egyptian Pound है EJP ये चार रुपे होना त्र पैसे में एक मिलेगा नंभी डियन ड्रेंड ड्रेंड ये सवाट रुपे के एसपास में एक मिलेगा और मौरीशी ये सुरुपीज ये पने दो रुपे के एसपास एक मिलेगा और गंबीनियन जलार्शी जी एंडी ये जो है एक रुपे 40 पैसे में एक और केनियन शीलांग ये के एस है ये 60 पैसे में ये पहली विकर करेंसी आई है इसमें अफरिकन करेंसी में इंडिया के मुकाबले केनिया की और नाइजीरिया नाइजीरिया अठारा पैसे में एक एंजीन मिलेगा और एक से त्योरा पैसे में एक मिलेगा ये सेंट्रल अफरिका है युगंडा की करेंसी दो पैसे में एक मिल जाएगी तो इस तरह ये अफ्रीकन क्रेंशी के साथ कंपरिजन था इंडियन रुपी का अब ओसीनिया मुद्रा बनाम भारतिय रुप्या अब ये इंडियन कंपरिजन से है ओसीनिया कंट्रीस बोलते हैं उनके साथ जिसमें ऑस्टेलिया है आउडी ये जो है सवा चंबन रुपे में एक मिलेगा न्यूजिलेंड का डॉलर जो है बाउंड रुपेटिस पैसे में मिलेगा फिजी इन डॉलर जो है ये 35 रुपेश शालिश पैसे में मिलेगा और फ्रेंक CPF, फ्रेंक XPF जो शॉर्ट में यूज होता है, बैक्तर पैसे में एक मिलेगा, इन ओस इनिया कंट्रीज में शिर्फ एक क्रेंशी विकर है, इनियन रुपीज, अब गाइस, ये लेक्षर जो है ना, समापन की हो रहा है, यानि एंडिंग ओफ लेक्षर जो है ना, कंट्रीज अब दो कंट्रीज की हम क्रेंशी को कंपरिजन करते हैं, ये जो पांच करेंशी हैं, ये टॉप करेंशी हैं, ये टॉप करेंशी हैं, जए ब्पेंदिंय आपन दा पॉलिटिकल, एंड एक्ष्र जोनमिक कंट्रीज इन इन ए गंट्रीज, इंट्रेस रहें पांट्रीए, गंट्री इन नीन पॉप कंट्रीज, इन इन चंट्रीज कंट्रीए, जो सबिसे वाइट लेक्ष्टत्रीज, earlier the money in various countries was based on the gold or silver reserve or combination of the two प्यले जो न, gold or silver reserve के बेस के जो है currencies के combination होते है the exchange rate of top currencies matter to those who trade and also one who is travelling from one country to another country the inflation and deflation of a country is also dependent on the currency if there is any imbalance in the volume of the currency printed then it will result in inflation or deflation guys मैं उमीद करता हूं की आज के knowledge बहुत ही अच्छी लगी होगी और बहुत ही informative है और सब के काम वाली है वीडियो और देखने के बाद like कर देना और एक कारा सा comment डाल देना अब हम समरी की तरफ आगे हैं अपनी इंडियन रूपी की क्या position है देखो Asian country थे हमने पहले Asian country ये comparison किया तो अपना इंडियन रूपीज वह न दस country के मुकाबले विटकर था और 13 country की मुकाबले stronger था पर ये country दो न लेस इंपोर्टेंट country थी चोटी मोटी country थी अब उसके बाद हमने European country के साथ किया 16 countries की क्रेंशी जो है इंडियन रूपीज से stronger थी वह very stronger थी और 4 countries में इंडियन क्रेंशी stronger थी उसके बाद हमने Middle Eastern का comparison किया था 8 countries जो है very stronger than रूपी थी और 3 countries विकर थी इंडियन रूपी के मुकाबले फिर हमने South American देशों के साथ comparison किया 4 countries stronger थी और 5 countries विकर थी इंडियन रूपी उसके बाद हमने North American countries का comparison किया 8 countries जो है stronger थी इंडियन रूपी के मुकाबले उसके बाद हमने African country के साथ किया 9 countries की currency जोने stronger, very stronger थी और 4 countries की currency विकर देन रुपी थी उसके बाद हम सीनिय countries के साथ किया, 3 countries की currency जोने stronger थी और एक country की विकर थी आज और सबके काम आने वाला lecture है, जो भी भाई बाहर जाएगा, गोमने के लिए जाएगा, या education के लिए जाएगा, अब बिजिनिस के लिए जाएगा, तो इसका analysis करके जाए, कि उस country का exchange rate क्या है इंडिया के साथ, ताकि किसी आपको problem का सामना ना करना पड़े, और हमारे ये तीन चैनल, एडू टेक्नमित्रा, एमजे मित्रा और एडू लामित्रा, इनको subscribe जरू कर देना, वीडियो को like कर देना, दोस्तों में share कर देना, ताकि जान करें, ज्यादा है ज्यादा लोग बतागे, पहुंच जाए, और लोग फाइदा उठासके, थेंक